एशियन डेवलिप्मेंट बैंक के प्रेजिडेंट मासात सुगू असाकावा जिनका भारत मंडपम में आगमन हो चुका है पहले मैमान आज के G20 शिकर सम्मेलन 2023 में भारत के अध्यक्षता में भारत मंडपम में प्रविश करते हुए एशियन डेवलिप्मेंट बैंक के अध्यक्ष एशियन डेवलिप्मेंट बैंक जो एशिया और प्रशांत क्षेत्र में समावेशी विकास की सोच को आगे बढ़ाता है बहुत ही आवश्या है इसी सोच के तहट ये बैंक विभिन देशों को वित्भी उपलप्ट कराता है और ये विकास को भी गती देता है इन मावनों में एशिया के विकास के लिए एशिन डेवलिप्मेंट बैंक अपने भूमिका लगाता बढ़ाता रहा है बहुत बड़ी भूमिका 21 सदी एशिया की सदी और एशिया में फाइनस की जो समस्या है उसको दूर करने के लिए ADB ने महतपूर्ण भूमिका ने भाई और कैसे इसको और सशक्त किया जाए कैसे इसका बहतर कैपिटलाइजेशन किया जाए उस पर भी फोकस ADB का इस वक्त आ बाते हुई नजर आएंगी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अप्शारिक रूप से इन सभी नेताओं का स्वागत करेंगे एशियन डेवल्लेप्मेंट बैंक के प्रेजिडेंट मासाथ सुगू असाकावा जो भारत मंडपम में प्रवेश कर चुके हैं और अब कुछी पलों में प्रधानमंत्री उनका अप्चारिक स्वागत करेंगे भारत मंडपम में जिस जिस थान से हमारे राष्ट्रा ध्यक्ष विभिन महमान गुजरेंगे उन्हें फ्लैक्स के द्वारा जंडे लगाकर उनका स्वागत किया जा रहा है और भारत मंडपम की खुपसूर्टी से दोचार होते हुए ये सभी हमारे मेहमान मुखिस्थल तक पहुचेंगे एशिया एक्षित्र में इंफ्रस्ट्रक्चर डवलपमेंट को बढ़ावा देने के लिए एडीबी की बहुत ही महतपूर भूमिका है और भारत एक बहुत ही एहम हिस्सा इस तो प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी इस वक्त एशियन डवलपमेंट बैंक के प्रेजिडेंट मसाथ सुगु असाकावा का स्वागत करते हुए